hello friends, मैं नौशाद, आप देख रहे हैं my personal experience Poland. Friends, आप लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं, वॉच कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, इसके लिए बहुत बहुत आप लोगों का शुक्रिया। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए भी thanks, like and comments के लिए भी आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया भाई। कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन दो कि जिसमें आप लोगों को कुछ सीखने को भी मिले और आपकी नॉलेज भी बढ़े। तो बस मकसद यही होता है बनाने का वीडियो कि कुछ नया हो। तो फ्रेंड्स, ye video एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पे होगी और अगर आप इसको, मैं कह सकता हूँ इसमें कुछ कि कुछ हद तक अगर आप अगर इस ऐसी वीडियो आपको शायद कहीं देखने को किसी चैनल पर नहीं मिलेगी, क्योंकि ये इम्पोर्टेंट, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसमें एक ऐसी चीज़ है कि work permit के रिलेटिव कि आप लोगों को पता भी नहीं होगा। और अगर आप लोग के साथ किसी के पास भी ऐसा work permit आया होगा तो आपको बहुत अच्छी नॉलेज मिल जाएगी इस वीडियो को देख के। तो फ्रेंड्स, ye video ख़ासकर अभी जिनके work permit आने वाले हैं या न्यू लेटेस्ट आए हुए हैं उनके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो फ्रेंड्स, जो अभी मेरे चैनल पर नए लोग हैं वो इसको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी अगली कोई वीडियो जो अच्छी वीडियो मैं बनाऊँ उन, उसका नोटिफिकेशन आपको पहले ही मिले और आप देखते ही उसको उस पर प्रॉपर तरीके से रेडी हो सकें और अच्छी नॉलेज आपको मिल सके। इसलिए मेरा मकसद ही यही होता है वीडियो बनाने का कि आप लोगों को कुछ अच्छा आ, कुछ बता सकूं, कुछ अच्छी नॉलेज दे सकूं और कुछ नया आप लोगों के सामने लाने की कोशिश मेरी रहती है। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो work permit के रिलेटिव है कि जो work permit आजकल आ रहे हैं उनमें कुछ कुछ work permit में ऐसी चीज़ें मैंने देखी हैं जो कि होना नहीं चाहिए। तो देखिए, जिस पे ब्लैक टिक लगा है, ये देखिए, अभी मैंने पहले वाला दिखाया था वो work permit था। अब देखिए ब्लैक टिक लगा हुआ है ना, यहाँ पे जो आपका work permit आता है फ्रंट पे तो नहीं होता है, जिस पे बर्ड्स बनी हुई है, सैलरी वगैरह होती है, उस पर ये नहीं होता है। ये सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो आते हैं ना दूसरे, उस पर इस टाइप का अगर एम्बेसी का एड्रेस पड़ा होगा कि जैसे एग्जांपल के तौर पे कि आप साउथ में रहते हैं या आप नॉर्थ में रहते हैं, तो अगर चलिए एक बात कर लेते हैं नॉर्थ की। अगर आप जयपुर, कलकत्ता और चंडीगढ़, यूपी साइड कहीं भी आप रहते हैं तो आपको नॉर्थ में ही VFS करना होता है। तो अभी कुछ work permit पे क्या देखा मैंने कि उनके work permit पे एम्बेसी का एड्रेस पढ़ के आ गया है। और ये तीन work permit मैंने आपके सामने शो किए हैं, एक अभी पहले गया था, एक ये आया है, अभी एक और आएगा। तो इस पे क्या है कि बंदा जिनका work permit है वो रहते हैं नॉर्थ में, उनका एड्रेस पड़ गया है साउथ का, यानी कि उसमें एम्बेसी ऑफ बॉम्बे लिखा हुआ है, उसमें पॉलिश में भी और इंग्लिश में भी। तो अब क्या होता है कि अगर work permit पे ऐसा कुछ लिखा है तो उनको वहीं पे सबमिशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप अगर साउथ के हैं तो आपकी फ़ाइल तो नॉर्थ में नहीं लग सकती ना। तो इसलिए इसको मैंने जब देखा और जिनका work permit है उनको मैंने बोला, तो उन्होंने अपने लॉयर से बात की, तो लॉयर ने ये बात एक्सेप्ट करी कि हाँ हाँ ये चीज़ सही है कि आप वहाँ नहीं जा सकते, और ये पड़ गया है कंपनी से या लॉयर से, जिनसे भी पड़ा है तो कोई बात नहीं, लेकिन चेंज तो करना ही पड़ेगा। और अगर आप साउथ में रहते हैं, साउथ का ही एड्रेस पड़ता है तो कोई इशू नहीं है, लेकिन उसमें ना ही पड़े एड्रेस तो ठीक है, क्योंकि अगर किसी को नहीं मालूम होगा तो फिर वो ये बोलेंगे ना कि आपका दिल्ली का है तो आप दिल्ली ही जाओ। अब अगर आपको दिल्ली के अपॉइंटमेंट नहीं मिल रही है तो आप कहाँ जाएंगे? अगर जयपुर, वैसे तो क्योंकि एम्बेसी तो दिल्ली में ही है तो कोई दिक्कत नहीं। देखिए एक यहाँ पे आया, अभी देखिए यहाँ पे बॉम्बे का एड्रेस पड़ा हुआ है, ठीक है, इसमें एड्रेस पूरा निर्मल पॉइंट बॉम्बे, ये तो फिर यहीं जाना पड़ेगा। अब बाई चांस ये work permit साउथ में रहने पड़ा हुआ है, इस पर एड्रेस साउथ का बॉम्बे एम्बेसी का, लेकिन बंदा तो नॉर्थ में रहता है तो वो कैसे जाएगा? उनका तो अपॉइंटमेंट बॉम्बे में होएगा ही नहीं। तो अब उनके पास, इनको मैंने भाई को बताया हमने, भाई ये तो आपको चेंज करना पड़ेगा क्योंकि आप रहते नॉर्थ में हैं और आपकी अपॉइंटमेंट की एड्रेस इस पर जो है एम्बेसी की वो बॉम्बे की पड़ी हुई है, तो इससे ये होता है कि आपको बॉम्बे ही जाना पड़ जाएगा, वहाँ से उन्होंने लिख के भेज दिया। तो तो उन्होंने कहा ठीक है। तो मैंने कहा चलो मुझे भी कुछ एक्सपीरियंस मिल जाएगा, हालांकि मुझे पता था ये बात। तो जब उन्होंने अपने लॉयर से बात की तो उनको लॉयर ने बोल दिया कि हाँ ये मिस्टेक है, आपको बॉम्बे ही जाना पड़ेगा। तो फिर अब उन्होंने इसको चेंज करने के लिए तीनों बंदों ने दिया हुआ है। तो अभी अब इसमें टाइम तो लगेगा ही। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि उनको फिर से सौ यूरो का ख़र्च भी आ गया उसमें, क्योंकि लॉयर फिर वहाँ से जब चेंज करके कोरियर भेजेगा तो नब्बे यूरो लगते हैं, बट वो सौ ही मांगेंगे, दस यूरो क्या कोई छोड़ेगा। तो सौ यूरो का उनका ख़र्चा फिर आ गया। अब उनको यहाँ से वहाँ से फिर कोरियर आएगा, एक महीना लगेगा, और जो उसमें प्रोसेसिंग टाइम में जो भी टाइम लग जाएगा हटाने का, तो पहले ही बंदा इतना वेट करता है, वेट करने के बाद उनको work permit मिलता है, फिर उसमें अब ये प्रॉब्लम। तो अब ये चीज़ आप लोग देख लीजिएगा कि अगर ऐसा कुछ होता है तो आप इसको video को देख के और आपको समझ में आ जाएगा कि आप नॉर्थ में हैं तो नॉर्थ एम्बेसी का पड़ा है तो कोई दिक्कत नहीं है, साउथ है तो साउथ बॉम्बे का पड़ा है तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप स्टेट कहीं और रहते हैं और पड़ गया है साउथ का, अगर आप रहते हैं नॉर्थ में तो आपको चेंज कराना पड़ेगा।
ठीक है फ्रेंड्स, तो ये बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट थी, तो मैंने सोचा कि आप लोग के लिए मैं वीडियो बना देता हूँ। और प्लीज़ फ्रेंड्स, जो भी नए लोग हैं मेरे चैनल पे, इसको subscribe करें, चैनल को subscribe करना ना भूलें, like करें, share करें, अपने दोस्तों को भेजें ताकि वो लोग देखें तो उनको भी कुछ न्यू इन्फॉर्मेशन मिले, ताकि वो अच्छे से तैयारी कर सकें। और फ्रेंड्स, डॉक्यूमेंट्स रेडी करिए, अच्छे से रेडी करिए, जल्दबाजी नहीं करिए। रिफ्यूज़ल हो रहे हैं और रिफ्यूज़ल भी हो रहे हैं, आ भी रहे हैं, वीज़ा भी लग रहे हैं। काफ़ी लोगों से मेरी बात हुई जिनके वीज़े भी आए हैं। तो देखिए, सबसे बड़ी चीज़ यही है कि आप लोग कहीं मिस्टेक ना करें, अच्छे से काम करें, अच्छे से फ़ाइल रेडी करें, सब कुछ परफेक्ट करें, आराम से करें। दो तीन दिन बैठ के अपनी फ़ाइल को पढ़ें, देखें कि कहीं कोई मिस्टेक नहीं है, कहीं कोई गलती नहीं है, कहीं कोई स्पेलिंग की गलती तो नहीं है। सब देख के अच्छे से आप लोग अपनी फ़ाइल को रेडी करें और आपका वीज़ा इंशाल्लाह ज़रूर आएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो आप लोग को अच्छी लगी हो तो share करें, like करें, subscribe करें, अपने दोस्तों को share करें और वीडियो को देखें अच्छे से बैठ के, ताकि आप लोग को अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल सके। चलिए फिर मिलेंगे इंशाल्लाह कुछ अगली वीडियो में अच्छा अच्छा लेके। ओके, अल्लाह हाफिज़।